Hi all, welcome to Hope and Learn. तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे वो तीन मेजर प्रोटेस्ट जो mamta banerjee ने किए थे 2005, 2006 और 2007 में, which led her to finally become the chief minister of West Bengal in 2011। लेकिन उससे भी पहले हम लोग mamta banerjee के थोड़े से बायोग्राफी को समझते हैं कि उनका करियर कैसा रहा है। देखिए, mamta banerjee जो है, she is a very educated person. उन्होंने पहले बैचलर्स किया, फिर उन्होंने मास्टर्स की डिग्री की फ्रॉम the Calcutta university, और बहुत कम आयु में एट the as of 15 उन्होंने पॉलिटिक्स को ज्वाइन किया। Also she is a born talented painter. वो इतनी अच्छी पेंटर थी, इनफैक्ट है भी, कि उनकी जो पेंटिंग्स है वो 300 पेंटिंग्स 9 करोड़ रुपीस में सोल्ड आउट हुई थी। और जब 15 साल की आयु में जब उन्होंने पॉलिटिक्स ज्वाइन किया तो धीरे धीरे वो एक उभरता हुआ सितारा बन गई। She became an eminent figure in the history of West Bengal politics and also in India. तो उनके इस पूरे करियर को हम लोग इस शॉर्ट डायग्राम में देखेंगे और उसके बाद हम लोग फिर विस्तार से चर्चा करेंगे वो तीन मेजर प्रोटेस्ट जो mamta banerjee ने किया था in 2005, 6 and 7, where she get huge attention of the people and gained immense popularity to become the Chief Minister of West Bengal in 2011. तो काफ़ी कुछ समझने को मिलेगा इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो को मैं आप तक लेकर आ रहा हूँ, मेरा नाम है ritesh kumar. तो देखिए, mamta banerjee का जो जन्म हुआ था वो एक ब्राह्मण फैमिली में हुआ था ऑन फिफ्थ जनवरी 1955। 1970 में उन्होंने अपना हाई एजुकेशन को कंप्लीट किया और she graduated from Jogmaya Devi college with an honours degree in history. उन्होंने फिर बाद में मास्टर्स की भी डिग्री की, कहाँ से किया? From University of Calcutta in Islamic history. अब 1970 में उन्होंने पॉलिटिक्स को ज्वाइन कर लिया। 1970s में उन्होंने पॉलिटिक्स को ज्वाइन कर लिया। और आपको पता है कि अगर कोई भी आगे चल करके अगर बड़ा नेता बनता है तो वो उसकी जो पॉलिटिकल करियर स्टार्ट होती है वो अपने कॉलेज से स्टार्ट होती है और वहीं से वो अपनी पॉपुलैरिटी को गेन करता है। तो mamta banerjee ने भी बिल्कुल यही काम किया। उन्होंने ग्रेजुएशन के दौरान उन्होंने एक छात्र परिषद यूनियन की स्टैब्लिशमेंट की और अपने ही कॉलेज के अंदर उन्होंने एक बहुत बड़ी political party democratic student union, जो कि socialist unity of centre of India की विचारधारा पर बेस्ड थी, उन्होंने इस पार्टी को हरा दिया। तो ये होने के बाद जो कांग्रेस पार्टी थी उन्होंने mamta banerjee को बाद में फिर स्पॉट किया and later Mamata Banerjee became a part of the Congress I. I मतलब इंदिरा। एक्चुअली हुआ क्या था ना कि 1969 में जब बैंकों का राष्ट्रीयकरण हो रहा था, जब नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक्स हो रहा था, तो ये डिसीजन लेने के बाद क्या हुआ ना, कांग्रेस पार्टी ने इंदिरा गांधी को एक्सपेल कर दिया, but she remained as the prime minister of India. और फिर इसके बाद क्या हुआ, कांग्रेस का दो विभाजन हो गया, दो पार्टी में स्प्लिट हो गई, एक हो गया ओल्ड पार्टी, एक हो गया न्यू पार्टी। ओल्ड पार्टी का नाम था आईएनसी सिंडिकेट और न्यू पार्टी का नाम था आईएनसी रिक्विजिशन। तो इस न्यू मेंबर्स वाले में ही इंदिरा गांधी थी और इसी को फिर बाद में mamta banerjee ने ज्वाइन किया था। और आपको याद होगा कि 1975 को इंदिरा गांधी ने नेशनल इमरजेंसी को इंपोज किया था और इसके खिलाफ हो गए थे Janata party, communist party of India और भी बहुत सारी पार्टीज जो हैं वो इंदिरा गांधी के बिल्कुल अगेंस्ट में हो गई थी। तो यहीं पे mamta banerjee जो है अपनी पॉपुलैरिटी गेन करना स्टार्ट कर दी। She started gaining attention when she openly protested against Jayaprakash Narayan of Janata Party during national emergency, क्योंकि उन्हें वैसे भी जनता पार्टी को अपोज करना था क्योंकि she was a part of Congress I, मतलब कि इंदिरा गांधी। और उनकी पॉपुलैरिटी में चार चांद तो तब लग गया जब 1984 का जब जनरल इलेक्शन हुआ, उन्होंने एक बहुत बड़े चेहरे को जादवपुर यूनिवर्सिटी के सीट से हरा दिया। उनका नाम था सोमनाथ चटर्जी।
अब देखिए mamta banerjee का जो पॉलिटिकल करियर रहा है वो काफ़ी switching character का रहा है। कभी वो यूपीए ज्वाइन की, कभी इसके बाद वो एनडीए ज्वाइन की, फिर यूपीए ज्वाइन की और फिर 1999 में एनडीए ज्वाइन की। तो उन्होंने पार्टीज़ बहुत बदली हैं। बाद में भले उन्होंने 1997 में अपनी पार्टी स्टैब्लिश की ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, और उसके बाद से वो फिर 2011 में सत्ता में आई और अभी तक चीफ मिनिस्टर हैं। So in 1991 she was made the union minister of the state for human resources, youth affairs, sports, women and child development. किसकी सरकार में? कांग्रेस की सरकार में। लेकिन 1996 में उन्होंने उनके और कांग्रेस के बीच में कुछ मतभेद आ गए। There was differences between the ideas of Congress and Mamta Banerjee, so she left Congress in 1996 and founded her her own party in 1997 called All India Trinamool Congress. अब आप फिर यहाँ पे देखेंगे कि 1999 she joined BJP led National Democratic Alliance, मतलब कि NDA government, and was allocated the railway ministry. उन्होंने एनडीए ज्वाइन करने बाद उन्होंने उनको रेलवे मिनिस्ट्री को एलोकेट किया गया, लेकिन बाद में फिर उन्होंने क्या है फिर यूपीए को ज्वाइन कर लिया, क्योंकि एक तहलका का मैगजीन आया था, काफ़ी पावरफुल मैगजीन थी, उसमें बीजेपी के बहुत लोग आर्म्स एक्ट में पकड़े गए थे। तो बाद में फिर बीजेपी के अंदर उनके डिफरेंसेस आ गए। और जब 2009 का जब लोकसभा इलेक्शन होने वाला था, उससे ठीक पहले mamta banerjee ने फिर से यूपीए को ज्वाइन कर लिया, led by Indian National Congress. और आपको पता होगा कि 1977 से वेस्ट बंगाल के अंदर 1977 से लेकर के 2010 तक इसमें जो वेस्ट बंगाल की सरकार थी वो उसमें सीपीआई की सरकार थी। और इसी दौरान 2005, 6 और 7 में mamta banerjee ने तीन ऐसे मेजर प्रोटेस्ट किए कि 2011 के वेस्ट बंगाल लेजिस्लेटिव इलेक्शन में she won a sweeping victory and assume the position of West chief minister of West Bengal. तो होप आपको एक आइडिया मिल गया होगा the political journey of West Bengal. तो चलिए हम लोग उस तीन मेजर प्रोटेस्ट को डिस्कस करते हैं जहाँ पे Mamata Banerjee finally became gain popularity among the masses. पहला जो प्रोटेस्ट था, this protest was against the left government in 2005। और उस समय जैसे कि मैंने आपको बताया था कि 1977 से 1977 से लेकर के 2010 तक ये एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल जर्नी रहा था सीपीआई का। और इसमें वेस्ट बंगाल में जो सरकार थी वो सीपीआई की थी, लगभग 34 साल का रूल था सीपीआई का। और इसी के दौरान 2005 में mamta banerjee ने लेफ्ट गवर्नमेंट के अगेंस्ट में बहुत बड़ा प्रोटेस्ट किया था। दूसरा जो प्रोटेस्ट किया था, this was a huge Tata Nano Singur controversy. In fact इन तीनों में जो सबसे बड़ा प्रोटेस्ट था ये था 2006 में। ये आंदोलन जो है 2006 से लेकर के 2008 तक चला था, टाटा नैनो सिंगूर कंट्रोवर्सी, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तीसरा जो था ये 2007 का nandigram प्रोटेस्ट था, जहाँ पे mamta banerjee के फेवर में बहुत सारे इन्वायरमेंटलिस्ट आ गए थे, लाइक मेधा पाटकर, अरुंधति रॉय। तो ये तीनों प्रोटेस्ट गेम चेंजिंग प्रोटेस्ट थे mamta banerjee के पूरे पॉलिटिकल करियर में। तो आइए सबसे पहले हम लोग टाटा नैनो सिंगूर कंट्रोवर्सी को डिस्कस करते हैं, क्योंकि ये जो प्रोटेस्ट था ना, ये जो आंदोलन था, ये 2006 से लेकर 2008 तक चला था। और इन दिस और इस कॉन्ट्रोवर्सी में mamta banerjee को बहुत ज़्यादा फायदा हुआ था। She gained a huge popularity among the masses. और आगे बढ़ने से पहले हमें मोटिवेट करें by subscribing our channel Hope and Learn और हिट द लाइक बटन। अगर आपको इस वीडियो का PDF फाइल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे।
टाटा नैनो सिंगूर कंट्रोवर्सी जो कि 2006 में हुआ था। अब इसके पहले बस इतना याद रखिएगा कि इस दौरान जो वेस्ट बंगाल में जो सरकार थी वो सीपीआई की सरकार थी, मतलब कि लेफ्ट गवर्नमेंट की सरकार थी, headed by chief minister Buddhadeb Bhattacharya. अब देखिए यहाँ पे हुआ क्या था। वेस्ट बंगाल में एक शहर है जिसका नाम है हुगली। हुगली के अंदर आता है आपका सिंगूर। इस सिंगूर जगह में ही ये कंट्रोवर्सी हुआ था। आप लोगों को पता होगा कि टाटा ग्रुप की एक कंपनी है, very famous company Tata Motors. अब देखिए टाटा मोटर्स की जो टाटा नैनो, ठीक है, टाटा नैनो ये अपना प्लांट सेटअप करना सेटअप करना चाहती थी कहाँ पे, सिंगूर के अंदर। सिंगूर के ही अंदर क्यों? क्योंकि देखिए उसमें की जो सरकार थी सीपीआई की सरकार थी, उन्होंने टोटल सिक्स साइट्स दिया था टाटा मोटर्स को, और इस छह साइट्स में सिंगूर को ही टाटा मोटर्स ने पसंद किया क्योंकि ये जो है ये कैलकाटा के काफ़ी ज़्यादा नज़दीक था, उन्हें रॉ मटेरियल्स और कुछ भी काफ़ी ज़्यादा आसानी से मिल सकता था कैलकाटा के अंदर से। तो उन्होंने हुगली का सिंगूर को ही अपना चॉइस बनाया ताकि वो यहाँ पे टाटा नैनो की फैक्ट्री को स्टैब्लिश कर सके। तो इसके लिए यहाँ पे टाटा मोटर्स को क्या चाहिए, ह्यूज फार्मलैंड चाहिए। तो इसके लिए वहाँ की जो सरकार थी उन्होंने 1894 लैंड एक्विजिशन एक्ट का हवाला देते हुए कृषि के क्षेत्र में लगभग 1000 एकर्स ऑफ लैंड को अधिग्रहण करने का नियम बनाया, on which Tata Motors was suppose to build its factory. अब देखिए इस टाटा मोटर्स का जो प्रोजेक्ट था, इस प्रोजेक्ट को ह्यूज क्रिटिसिज्म और अपोजिशन झेलना पड़ा वहाँ के डिस्प्लेस्ड फार्मर से, क्योंकि उनकी जो भूमि थी वो अधिग्रहण कर ली गई थी। जो उनका कहना था कि ये जो लैंड है वो बहुत फर्टाइल है, बहुत उपजाऊ है, और वहाँ पे बहुत हाई स्केल पे उच्च क्वालिटी का फसल उपजाया जा सकता था। और इन्हीं फार्मर्स के बाद में फिर प्रोटेस्ट आई वेस्ट बंगाल की उस समय की उभरता हुआ सितारा mamta banerjee. mamta banerjee फिर बाद में इन फार्मर्स की रेस्क्यू में आई और उन्होंने एक नारा दिया, सेव फार्मलैंड, सेव फार्मलैंड। और ये प्रोटेस्ट तब मैसिव स्केल में तब बढ़ गया जब mamta banerjee के सपोर्ट में आई famous environmental activities like Medha Patkar, Anuradha Talwar और अरुंधति रॉय। तो इस पॉलिटिकल अनरेस्ट और एजिटेशन के कारण 23 सितंबर 2008 को फाइनली टाटा ग्रुप ने डिसाइड किया कि वो सिंगूर को छोड़ के चल जाएंगी। ये देखते हुए नरेंद्र मोदी जो उस समय चीफ मिनिस्टर थे गुजरात के, उन्होंने फिर रतन टाटा को इन्वाइट किया कि आप आइए और हमारे स्टेट में आकर के अपने प्लांट को सेटअप कीजिए। दो बाद में टाटा नैनो नहीं चल सकी, that is a different thing, लेकिन हाँ यहाँ पे मोदी ने रतन टाटा को अपॉर्चुनिटी जरूर दिया कि आप आकर के गुजरात के अंदर अपने प्रोजेक्ट को स्टार्ट कर सकते हैं। तो अभी का जो सिंगूर है वहाँ पे अभी ना तो वहाँ पे फसल की उपज है और ना ही वहाँ पे कोई प्रोजेक्ट चल रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि वेस्ट बंगाल की ये कितना बड़ा लॉस है, क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं ये है सिंगूर। और यहाँ पे एक्चुअली क्या हुआ था ना कि जब टाटा नैनो का जब प्रोजेक्ट हो रहा था तो वो ऑलमोस्ट स्टार्ट हो चुका था, कुछ टाइम तक काम भी चला था। तो इसके कारण यहाँ का जो ये पूरा ज़मीन है ना, तकरीबन 1000 जो लैंड था, वहाँ पे पत्थर वगैरह सब बहुत सारा, कोई कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो गया था तो बहुत सारे पत्थर इकट्ठा हो गए थे, जिसके कारण वहाँ पे कोई भी क्रॉप्स को कल्टीवेट नहीं किया गया और आज तक भी ये जो ज़मीन है बिल्कुल बैरन हो गई है, बंजर हो गई है। खैर ये जो टाटा नैनो सिंगूर कॉन्ट्रोवर्सी था, इसके कारण जो है mamta banerjee ने काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी और फेम को गेन किया।
दूसरा मेजर प्रोटेस्ट था mamta banerjee के द्वारा, वो था nandigram violence. This is an SEZ controversy in 2007। तो ये एसईजेड कंट्रोवर्सी क्या था nandigram के अंदर? देखिए, पहली बात तो ये जान लीजिए, Nandigram is a town in East Midnapore district of West Bengal in India. और इसी nandigram में वहाँ की जो सरकार थी उस समय वेस्ट बंगाल में 2007 में, वो सीपीआई की सरकार थी और वो यहाँ पे एक केमिकल हब बनाना चाहती थी। तो वहाँ की सरकार जो है वो nandigram एसईजेड, एसईजेड मतलब स्पेशल इकोनॉमिक जोन, किसान लोगों का जो 10,000 एकड़ ऑफ लैंड था जो किसान लोग ओन करते थे, उन्हें वहाँ की गवर्नमेंट नंद स्पेशल इकोनॉमिक जोन बनाना चाहती थी ताकि इंडोनेशिया की कंपनी थी सलीम ग्रुप ऑफ इंडोनेशिया, वो यहाँ पे आकर के अपना प्रोजेक्ट स्टार्ट कर सके। तो इसी वजह से वहाँ के जो लोकल पीपल थे, वहाँ के जो फार्मर्स थे, उन्होंने भूमि रक्षा कमेटी के अंतर्गत एक बहुत बड़ा प्रोटेस्ट किया। और ये जो भूमि रक्षा कमेटी था, this was backed by Maoist. वहाँ के जो माओइस्ट थे, which was later designated as the terrorist organisation in India, वो इन फार्मर्स को बैक कर रहे थे। और देखते देखते यहाँ पे एक बहुत बड़ा वायलेंस हो गया। वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट वहाँ पे पुलिस उतार दी और फार्मर्स इनके अगेंस्ट हो गए। लगभग 14 लोगों की जान गई और 70 लोग इंजर्ड हो गए। तो फिर से इन फार्मर्स को बैक किया mamta banerjee ने। आपको पता होगा कि 2006 और 2008 इसके बीच में टाटा नैनो सिंगूर कंट्रोवर्सी हुआ था। तो जब सिंगूर कंट्रोवर्सी हुआ था, जब सिंगूर में प्रोटेस्ट हो रहा था, उसके पैरेलली यहाँ पे nandigram वायलेंस भी हुआ। तो mamta banerjee इस समय तक बहुत ही पॉपुलर हो गई थी और उन्होंने फिर सिंगूर से आकर के यहाँ पे nandigram में आकर के फार्मर्स को बैक किया। और उनके जितने भी इलेक्शंस होते थे, जो जितने भी इलेक्शंस कैंपेन्स होते थे, वहाँ पे उन्होंने एक स्लोगन बनाया, वो था माँ माटी और मानुष, मतलब कि मदर, मदरलैंड और वहाँ की जनता। और इसी का ये नतीजा था कि जब 2008 में जब nandigram के अंदर जब लोकल इलेक्शंस हुए थे तो वहाँ पे जो लेफ्ट गवर्नमेंट थी सीपीआई की, वो वहाँ पे हार गई थी और AITC All India Trinamool Congress वहाँ पे कंप्लीट कंट्रोल ले ली। और 2005 में बिल्कुल यही रीज़न था कि वहाँ की जो सीपीआई गवर्नमेंट थी वो वहाँ पे इंडोनेशियन कंपनीज को बुला करके वहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टमेंट कराना चाहती थी। तो 2005 के अंदर भी mamta banerjee ने ह्यूज प्रोटेस्ट किया था और पॉपुलैरिटी गेन की थी। अगर आपको वेस्ट बंगाल के पॉलिटिक्स को पूरे डिटेल में समझना है आफ्टर इंडिपेंडेंस टिल डेट, तो इसके लिए एक अलग से वीडियो बनी है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा। इस 15 मिनट के वीडियो में आप वेस्ट बंगाल के इंटायर पॉलिटिक्स को समझ सकते हैं। So that's all for the day. Do like, share, subscribe. Thank you for watching. Have a nice day.